Hello what's up everybody, my name is Nick and welcome back to my YouTube channel let me flow. Guys, आज की इस वीडियो में मैं कुछ हमारी डेली लाइफ से जुड़े कुछ इंटरेस्टिंग vocabulary words, कुछ phrasal verbs, कुछ phrases और कुछ idioms के बारे में बात करूंगा। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए गाइस, फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, पहला हमारा इंटरेस्टिंग वर्ड है वीडल। वीडल, इसको आप एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका सिंपली मतलब होता है कि किसी की जानबूझ के तारीफ़ करके उसको मनाने की कोशिश करना, या फिर अपना काम निकलवाने के लिए उसको फुसलाने की कोशिश करना, या फिर उसके साथ चिकनी चुपड़ी बातें करना ताकि आपका काम बन जाए या फिर आपका काम निकल जाए। For example, she wheedled me into going for shopping, मतलब शॉपिंग जाने के लिए उसने मुझसे चिकनी चुपड़ी बातें की या फिर मुझे फुसलाने की कोशिश की या फिर मेरी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की झूठी मूठी या फिर जानबूझकर, ताकि मैं शॉपिंग जाने के लिए तैयार हो जाऊं। She wheedled me into going for shopping. Next हमारी एक लाइन है, Congress will wait and see who turns up at the Bharat Jodo Yatra. यहाँ पर टर्न अप एक phrasal verb है। इसका मतलब होता है कि किसी जगह पर पहुंचना या फिर किसी जगह पर कुछ दिखाई देना या फिर कोई दिखाई देना। तो यहाँ पर सिंपल ये बोला जा रहा है कि कांग्रेस वेट करेगी, मतलब रुकेगी और देखेगी कि भारत जोड़ो यात्रा में कौन कौन पहुँचता है या फिर कौन कौन दिखाई देता है। Congress will wait and see who turns up at the Bharat Jodo Yatra. Next हमारी एक फ्रेज है 1/8। इसका सिंपली मतलब होता है कि कोई पर्सन है जो बहुत ज़्यादा दारू पिए हुए है, मतलब बहुत ज़्यादा नशे में धुत है या फिर उसे होश ही नहीं है कि मतलब बहुत ज़्यादा टल्ली है। तो जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, when he came back from the party he had 1/8। इसका मतलब ये है कि जब वो पार्टी से वापस आया तो वो बहुत ज़्यादा नशे में टल्ली था या फिर बहुत ज़्यादा नशे में, मतलब दारू के नशे में था। When he came back from the party he had 1/8। अगला हमारा एक वर्ड है एफेबल। ये एक एडजेक्टिव है। इसका मतलब होता है कि कोई पर्सन है जो मिलनसार है, जिससे आसानी से बातें की जा सकती हैं, मतलब लोगों से मिलना जुलना उसको बहुत ज़्यादा पसंद होता है। ऐसे पर्सन के लिए बोल सकते हैं कि वो एफेबल है। For example, she was affable while talking to me, मतलब जब उसने मुझसे बात की या फिर जब वो मुझसे बात कर रही थी तो मुझे लग रहा था कि वो बहुत ज़्यादा मिलनसार है या फिर लोगों से मिलना जुलना, लोगों से बातें करना, लोगों के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करना बहुत ज़्यादा उसे पसंद है। She was affable while talking to me. अगली लाइन है हमारी, Rahul Gandhi T shirt photos during biting cold in Delhi have got many wanderings. यहाँ पर बाइटिंग कोल्ड एक एडजेक्टिव है। इसका यूज़ हम तब कर सकते हैं जब हम मौसम को डिस्क्राइब करते हैं, मतलब एक ऐसा मौसम जो बहुत ज़्यादा ठंडा होता है या फिर किसी भी इंसान को कप कपी छोड़ने के लिए मजबूर कर देने वाला होता है, तो ऐसे मौसम के लिए हम बोल सकते हैं कि वो मौसम बहुत ज़्यादा बाइटिंग कोल्ड है।
वॉन्डरिंग एक एडजेक्टिव है, इसका मतलब होता है कि कुछ है जो बहुत ज़्यादा आश्चर्यजनक है या फिर लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर देने वाला है, मतलब सबको हैरान कर देने वाला है। तो यहाँ पर इस लाइन के थ्रू सिंपल ये बोलना चाह रहे हैं कि राहुल गांधी की दिल्ली में कड़कती ठंड में फ़ोटोज़ बहुत सारे लोगों को हैरान कर देने वाली लगी या फिर लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर देने वाली है। Rahul Gandhi T shirt photos during biting cold in Delhi have got many wondering. अगला हमारा एक वर्ड है रेसिप्रोकेट। इसको एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है कि जैसे दूसरे ने अपनी फीलिंग्स शेयर की है ठीक वैसे ही अपनी फीलिंग्स किसी के सामने शेयर करना, या फिर जैसे दूसरे ने बिहेव किया है ठीक वैसा ही बिहेव उसके सामने करना। तो जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, I invited Ashu's family to dinner and a week later Ashu reciprocated. इसका मतलब ये है कि मैंने आशू की फैमिली को या फिर आशू के परिवार वालों को डिनर पर बुलाया, डिनर पर आमंत्रित किया और एक हफ्ते के बाद आशू ने बिल्कुल ठीक वैसा ही किया। मतलब जैसे मैंने डिनर पर उसको आमंत्रित किया था परिवार वालों के साथ, एक हफ्ते के बाद आशू ने भी मेरे परिवार वालों के साथ मुझे डिनर पर आमंत्रित किया। मतलब जैसा मैंने बिहेव किया था या फिर जैसे मैंने किया था ठीक वैसे ही उसने भी किया। I invited Ashu's family to dinner and a week later Ashu reciprocated. Next हमारी एक phrasal verb है चांस अपॉन। इसका मतलब होता है कि कुछ अचानक से ढूंढ लेना या फिर कुछ अचानक से मिल जाना। For example, I chanced upon one of my school friends in the market. इसका मतलब यह है कि अपने स्कूल के दोस्तों में से एक दोस्त से मैं अचानक से बाज़ार में मिल गया या फिर अचानक से मैंने अपने एक स्कूल के दोस्त को ढूंढ लिया। I chanced upon one of my school friends in the market. Next हमारी एक लाइन है, images of Congress leader trudging along the streets of India have wowed social media on daily basis. यहाँ पर ट्रज सिंपल एक वर्ब है। इसका मतलब होता है कि अगर आप किसी जगह के लिए ट्रज करते हो तो इसका मतलब ये है कि आप उस जगह पर धीरे धीरे चलते हो, उस जगह की ओर धीरे धीरे जाते हो। वाव एक वर्ड है, वैसे तो ये एक एक्सप्लेनेशन है, लेकिन इसी वर्ड को आप एक वर्ब के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर इस लाइन में इस वर्ड को एक वर्ब के रूप में ही यूज़ किया गया है। इसका मतलब यह है कि किसी के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट शो कराने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं, या फिर किसी के लिए बहुत ज़्यादा तारीफ़ करना, ऐसे सेंस में बोल सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपल ये बोला जा रहा है कि भारत की सड़कों पर घूमते हुए कांग्रेस नेता जो राहुल गांधी हैं उनकी तस्वीरों ने सोशल मीडिया पर रोज़ाना धमाल मचा रखा है। मतलब बहुत ज़्यादा इधर उधर वायरल हो रही हैं, बहुत ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर की जा रही हैं। Images of Congress leader trudging along the streets of India have wowed social media on daily basis.
नेक्स्ट हमारी एक फ्रेज़ है a cold day in July. इसका मतलब होता है कि कुछ ऐसा जो कभी होने वाला नहीं है, आपको पहले से ही पता है कि ऐसा कभी नहीं होने वाला है, तो उस सिचुएशन के लिए, उस कंडीशन के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे एग्जांपल है, it will be a cold day in July when I stop thinking about her. इसका मतलब ये है कि जब मैं उसके बारे में सोचना बंद कर दूंगा तो ऐसा कभी नहीं होने वाला है, मतलब ऐसा कभी नहीं होगा कि मैं उसके बारे में सोचना बंद कर दूंगा, ऐसा आप किसी को बता रहे हो। It will be a cold day in July when I stop thinking about her. Next हमारी एक ईडियम है बी ऑन गार्ड्स। इसका मतलब होता है कि किसी खतरनाक सिचुएशन से सावधान रहना या फिर किसी के द्वारा बेवकूफ़ ना बना दिए जाना, ऐसे सेंस में बोल सकते हैं। तो जैसे एग्जांपल है, you always have to be on your guards against pickpockets. Pickpockets का मतलब होता है कि ऐसे चोर जो जेब काट लेते हैं, या फिर ऐसे बोल सकते हैं जो जेब कतरे होते हैं। तो यहाँ पर सिंपल ये बोला जा रहा है कि तुम्हें हमेशा जेब कतरों से सावधान रहना होगा। You always have to be on your guards against pickpockets. अगला एक वर्ड है हमारा चॉम्प। इसको एक वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है कि खाने को ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करते हुए चबाना या फिर खाने को ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करते हुए खाना। जैसे अगर मैं एग्जांपल लूँ, I don't like the way he chomps the food, मतलब जिस तरीके से वो खाने को ज़ोर ज़ोर से चबा चबा कर खाता है या फिर ज़ोर ज़ोर से चबाता है, तो मुझे वो तरीका उसका अच्छा नहीं लगता। I don't like the way he chomps the food. Next हमारा एक वर्ड है सीमिंगली। इसको एक एडवर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं। इसका मतलब होता है मालूम होता है या फिर साफ साफ कुछ दिखाई देता है या फिर ऐसा प्रतीत होता है, इन सेंस में इसका यूज़ कर सकते हैं। तो जैसा अगर मैं एग्जांपल लूँ, seemingly she is not interested in talking to you, मतलब आप किसी को ऐसा बता रहे हो कि ये साफ साफ पता चलता है या फिर साफ साफ दिखाई देता है कि वो तुमसे बात करने में इंटरेस्टेड नहीं है या फिर वो तुमसे बात करने में रुचि नहीं रखती है, या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं कि जाहिर तौर पर वो तुमसे बात करने में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं लेती है। Seemingly she is not interested in talking to you. Get into something, वैसे तो ये एक phrasal verb है। इसका मतलब होता है कि कोई चीज़ करना शुरू कर देना या फिर किसी चीज़ को करने में बहुत ज़्यादा मज़े लेना। मतलब अगर आप कोई चीज़ कर रहे हो तो वो चीज़ करने में आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है, ऐसे सेंस में इसका यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे एग्जांपल है, I got into argument with my girlfriend's father about something, मतलब जो मेरी गर्लफ्रेंड के फादर हैं उनके साथ किसी बात को लेकर मेरी आर्ग्यूमेंट हो गई, मेरी बहस हो गई या फिर मेरी बहस शुरू हो गई उनके साथ। I got into argument with my girlfriend's father about something.
नेक्स्ट हमारी एक इडियम है नॉक समबडी फॉर सिक्स। इसका मतलब होता है कि किसी को बहुत ही ज़्यादा आश्चर्यचकित कर देना या फिर किसी को किसी चीज़ से या फिर कुछ करके किसी को बहुत ज़्यादा दुखी कर देना। For example, the news of his death knocked me for six. इसका मतलब यह है कि उसकी मौत की खबर ने मुझे बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित कर दिया या फिर मुझे बहुत ज़्यादा दुखी कर दिया। मतलब मैं बहुत ज़्यादा हैरान हो गया, मेरा बहुत ज़्यादा दिल टूट गया उसकी मौत की खबर सुनने के बाद। The news of his death knocked me for six. Next हमारा एक वर्ड है ओवरवेलमिंग। बेसिकली ये एक एडजेक्टिव है। इसका मतलब होता है कि कोई चीज़ आपको बहुत ज़्यादा अफेक्ट करती है, आप जानते हो कि उसके साथ डील कैसे करना है, या फिर एक अलग सेंस में भी इसका यूज़ कर सकते हैं कि कोई चीज़ है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में है, मतलब बहुत ज़्यादा है, भरपूर मात्रा में है। For example, why do you show her your overwhelming worries when she doesn't understand your feelings. इसका मतलब ये है कि तुम बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अपनी चिंताएं या फिर तुम भरपूर मात्रा में अपनी चिंताएं उसको क्यों दिखाते हो या फिर उसके साथ क्यों शेयर करते हो कि जब तुम्हारी वो फीलिंग्स की कदर नहीं करती या फिर तुम्हारी भावनाओं को वो बिल्कुल भी नहीं समझती है, तो तुम अपनी भावनाओं को या फिर अपनी चिंताओं को उसके सामने क्यों दिखाते हो। Why do you show her your overwhelming worries when she doesn't understand your feelings? So that's it guys for this video. Guys अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख ली है तो मैं चाहता हूँ कि आप कमेंट्स में 131 टाइप करके मुझे कमेंट करके बताइए, और आपके जो भी डाउट्स हैं, आपके जो भी वर्ड्स हैं, आपके जो भी सेंटेंसेस हैं जिनमें आपको डाउट है, उनको मुझे कमेंट करके बताइए। मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ बनाऊँगा, आपके डाउट्स को क्लियर करूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching this video. I will catch you in the next video. Take care.